हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp_queenhimashimam पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हो अपनी हिंदी की प्रैक्टिस क्लासेस, जो कि UPTET और CTET के लिए बेहतरीन होने वाली है आपकी तैयारी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। हम इस क्लास में करने वाले हैं थर्टी क्वेश्चंस। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन कौन सा है। आज का पहला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, आपको बताना है किससे हुआ है? लौकिक संस्कृत, मागधी, पाली या फिर वैदिक। तो आपको आंसर देना है हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ है। क्वेश्चन नंबर एक का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, किससे हुआ है? पाली प्राकृत से हुआ है हिंदी भाषा का जन्म। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आज का अगला क्वेश्चन है, भारत की प्राचीन भाषा है, आपको बताना है कौन सी प्राचीन भाषा है भारत की? हिंदी, पाली, संस्कृत या फिर अपभ्रंश। तो आंसर कर दे एक बार सभी लोग। जो लोग नए जुड़े हैं चैनल को Subscribe कर लीजिए और बाकी जो हमारे साथी रोज़ क्लास ले रहे हैं वो लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? संस्कृत। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, नागरी प्रचार सभा के प्रथम सभापति कौन थे? आपको बताना है नागरी प्रचार सभा के प्रथम सभापति कौन थे? बाबू श्याम सुंदर दास, भारतेंदु, बाबू हरिश्चंद्र, महावीर या फिर राधा कृष्ण दास। क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर दे दीजिए सभी लोग। इसका हो जाएगा option number D, Radha Krishna Das. क्या जाएगा? राधा कृष्ण दास। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, नगरी प्रचारणी सभा ने उपसमिति का गठन कब किया? आपको बताना है नगरी प्रचारणी सभा ने उपसमिति का गठन कब किया था? उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर उन्नीस सौ तिरपन। क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। कब किया गया था? उन्नीस सौ पैंतालीस में किया था। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। जा का उच्चारण स्थान है, आपको बताना है जा का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? तालव्य, मूर्धा, दंत या फिर नासिका। जा का उच्चारण स्थान क्या है आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर पाँच का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जा का उच्चारण स्थान क्या है? वो है तालव्य। क्या है? तालव्य। एक बार वीडियो को सभी लोग शेयर कर दीजिए साथियों, वीडियो को शेयर कर दें एक बार, और जो लोग नए जुड़े हैं चैनल को Subscribe करते चलिए साथ में और शेयर कर दें एक बार। अगला क्वेश्चन है, सघोष ध्वनि है, आपको बताना है सघोष ध्वनि कैसी है। इनमें से कौन है सघोष ध्वनि? श है, का है या फिर ये विसर्ग है या फिर हा है। इनमें से सघोष ध्वनि कौन सी है? क्वेश्चन नंबर छः, तो एक बार आंसर कर दीजिए सभी लोग, आंसर कर दीजिए सभी लोग। सघोष ध्वनि इनमें से हो जाएगी हा। क्या हो जाएगी? हा जो है वो सघोष ध्वनि है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्ताक्षर की संख्या है, आपको बताना है संयुक्ताक्षर की संख्या कितनी है? तीन, चार, पाँच, छः। आपको पता होंगे कौन कौन से होते हैं संयुक्ताक्षर। पहला होता है छ, क्या होता है? छ। दूसरा होता है त्र, तीसरा होता है ज्ञा और एक होता है स्र। क्या होता है? श्रमिक वाला स्र।
तो कितने हो गए? चार होते हैं। कितने होते हैं? चार होते हैं, छत्र, ज्ञ और स्र। इसका हो जाएगा option number B right answer. आगे चलते हैं। द का उच्चारण स्थान है, आपको बताना है द का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा। तो एक बार सभी लोग आंसर कर दें, द का उच्चारण स्थान क्या होता है? दंत होता है, ओष्ठ होता है, तालव्य होता है, फिर सभी होते हैं। द का उच्चारण स्थान क्या होता है साथियों? होता है दंत। कहाँ से होता है? इसका उच्चारण होता है दंत से, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। नासिक के साथ मूर्धन्य ध्वनि भी है, आपको बताना है ये जो दिए हुए हैं सारे वर्ण चार, इनमें से नासिक के साथ मूर्धन्य ध्वनि किसकी है? अड़ा की है, माँ की है, डा की है या फिर ना की है? नासिक के साथ मूर्धन्य ध्वनि किसकी है? अड़ा, माँ, डा या फिर ना। तो इसका आंसर दे दीजिए एक बार। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अड़ा। क्या हो जाएगा? ये नासिक के साथ में मूर्धन्य ध्वनि भी इसकी होती है। आगे चलते हैं। वह पत्र लिख चुका होगा, क्या कह रहा है? वह पत्र लिख चुका होगा, लिख चुका होगा, पता नहीं लिख चुका है कि नहीं है, उम्मीद की जा रही है वह पत्र लिख चुका होगा। रेखांकित वाक्य में काल है, आपको बताना है कि यहाँ पर कौन सा काल है वह पत्र लिख चुका होगा में। सामान्य भविष्यकाल, इसमें तो भविष्यकाल की कोई वही नहीं है। पूर्ण भूतकाल नहीं है, संदिग्ध भूतकाल हो सकता है। आगे देखते हैं संभाव्य, ये भी नहीं, तो कौन सा हो गया? संदिग्ध भूतकाल। कौन सा? वह पत्र लिख चुका होगा, पता नहीं लिख चुका है कि नहीं लिख चुका, लेकिन संदिग्ध है, लिख चुका होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह। उपत्यका का विलोम है, आपको बताना है। उपत्यका का विलोम क्या हो जाएगा? पर्वत, घाटी, अधित्यका या फिर विसर्जन। आंसर कर दीजिए सभी लोग, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अधित्यका। क्या हो जाएगा? अधित्यका। आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। देवनागरी लिपि किस प्रकार की है, आपको बताना है। देवनागरी लिपि जो है वह किस प्रकार की है? कलात्मक, वर्णात्मक, अक्षरात्मक या फिर संकेतात्मक। देवनागरी लिपि किस प्रकार की है, ये तो हम लोगों के लिए रटी पड़ी है। देवनागरी देवनागरी लिपि जो है वो कैसी है? अक्षरों के द्वारा बनी हुई लिपि है जो हम पढ़ते हैं। कैसे हैं वो? अक्षरों के द्वारा हम पढ़ते हैं इसको। हैं। आगे चलते हैं। श्याम मोहन को पुस्तक दी, श्याम ने मोहन को पुस्तक दी में कारक है, आपको बताना है। श्याम मोहन को पुस्तक दी में कारक कौन सा है? यहाँ पे देने की बात की जा रही है, तो आपको बताना है इसमें कारक कौन सा है। कर्म को हटा दीजिए, सबसे पहले आपको बता देते हैं कर्म को छोड़कर अब बताइए कौन सा कारक है इसमें, नहीं तो आप कर्ता ने कर्म को लगा देंगे, है ना। तो आप बताइए इसमें कौन सा कारक हो जाएगा।
जहाँ पे कोई चीज़ देने की बात की गई हो, जैसे कि मोहन ने ब्राह्मणों को गाय दान में दी या फिर मोहन ने अपनी माँ को साड़ी दी, तो इस प्रकार में जहाँ पे कोई चीज़ दान देने की बात हो या फिर कुछ देने की बात हो, त्यागने की बात हो, वहाँ पर कौन सा होता है? संप्रदान होता है। कौन सा? संप्रदान कारक होता है। कारक कितने होते हैं हिंदी में? छः होते हैं, सात होते हैं, आठ होते हैं, नौ होते हैं। एक बार कमेंट बॉक्स में आंसर करके आप बताइएगा ज़रूर हिंदी में कारक कितने होते हैं। आगे चलते हैं। शूद्र का स्त्रीलिंग क्या होगा आपको बताना है। शूद्र का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? शूद्रक, शूद्रिका, शूद्रा या फिर शूद्री। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर कर दीजिए सभी लोग एक बार। आपको एक चीज़ और बता दें, आज के आज रात दस बजे से हमारे CTET की ईवीएस की प्रैक्टिस क्लासें शुरू हो रही हैं। अगर आप UPTET के साथ में CTET की भी तैयारी कर रहे हैं तो कृपया ज़रूर देखिए। आज रात दस बजे आज आपकी CTET ईवीएस की पहली क्लास आने वाली है रात को दस बजे। तो इसका आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर शूद्रा, क्या हो जाएगा? सी। आगे चलते हैं। वीर प्लस उचित विच्छेद का संधि क्या होगा आपको ये बताना है। वीर प्लस उचित का विच्छेद का संधि क्या होगा? वीरोचित, क्या, क्या हो जाएगा? वीरोचित, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। दीर्घ आयु पद में समास है। दीर्घ आयु पद में समास बताना है कौन सा है? कर्मधारय, द्वंद्व, द्विगु या फिर तत्पुरुष। क्वेश्चन नंबर सत्रह का बताना है कौन सा समास है। द्वंद्व तो होए है ही नहीं, द्विगु भी नहीं है। अब बताइए कर्मधारय और तत्पुरुष में कौन सा हो जाएगा? दीर्घ आयु पद में कौन सा समास है? तो इसका हो जाएगा कर्मधारय। कौन सा है? कर्मधारय। आगे चलते हैं। चांदी क्या है? चांदी पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, नपुंसकलिंग है या फिर कोई भी नहीं है। चांदी पहना जाता है या फिर पहनी जाती है। चांदी की पायल पहना या फिर पहनी, तो उच्चारण करके देख लीजिए, आंसर आ जाएगा। कैसी है? स्त्रीलिंग है। चांदी कैसी है? क्वेश्चन नंबर अठारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्त्रीलिंग। कैसी है? स्त्रीलिंग। आगे चलते हैं। साहस का विलोम क्या हो जाएगा? साहस। साहस का विलोम क्या हो जाएगा? डरना को सबसे पहले काट देते हैं, उसके बाद बताइए आप साहस का विलोम क्या हो जाएगा। आंसर कर दीजिए। साहस का विलोम क्या हो जाएगा? अब तो एक ही ऑप्शन बचा है, भीत बचा है। कौन सा? भीत हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, साहस का विलोम भीत। आगे चलते हैं। देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? आपको बताना है देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? आगरा, कानपुर, प्रयागराज, भोपाल। तो आपको बता दें कि देश का पहला हिंदी संग्रहालय ताज की नगरी, कौन सी है? ताज की नगरी आगरा में स्थापित किया जा रहा है। ताज नगरी आगरा में स्थापित हो रहा है। आगरा के मशहूर हैं पेठे। आगे चलते हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? महादेवी वर्मा, कबीर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर मैथिली शरण गुप्त। आपको बताना है भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? महादेवी वर्मा, कबीर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर मैथिली शरण गुप्त।
तो इसका आंसर कर दें एक बार। इसका हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त। कौन है? मैथिली शरण गुप्त। आगे चलते हैं। व्यास का विलोम क्या होगा? व्यास का विलोम बताइए, समास, संगीन, संक्षेप या फिर संश्लेषण। व्यास का विलोम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर कर दीजिए सभी लोग एक बार। व्यास का विलोम क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा समास। क्या होता है? समास। जो लोग नए जुड़ रहे हैं साथियों, वो लोग वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को Subscribe जरूर कर लें। आपके लिए रोज़ शाम को सात से लेकर के नौ या दस बजे तक के लिए, आज से दस बजे तक आपके लिए रोज़ प्रैक्टिस क्लास लगातार चलती है हमारी हैं। सभी क्लासों को देखिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाली है क्लास। जब एग्जाम देकर आएंगे तब आप बताना कि कितने क्वेश्चन मिले हैं। सारे के सारे क्वेश्चन यहीं से फंसवा देंगे आपको, आप क्लास देखते रहिए बस। तो इसका हो जाएगा समास। आगे चलते हैं। पुल्लिंग शब्द कैसा है आपको बताना है। इनमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? उपवास, गौरैया, बूंद, मृत्यु। पुल्लिंग शब्द गौरैया उड़ा या गौरैया उड़ी, बूंद पड़ी या पड़ा, मृत्यु हुआ या हुई। यानी कि ये सारे के सारे कैसे हैं? स्त्रीलिंग हैं। एक ये जो है उपवास हुई नहीं, उपवास रखी नहीं जाता, उपवास रखा जाता है, यानी पुल्लिंग है उपवास। आगे चलते हैं। उर्दू किस भाषा का शब्द है? उर्दू किस भाषा का शब्द है बताइए। अरबी है, तुर्की है, फारसी है, पुर्तगाली है। उर्दू किस भाषा का शब्द है हमें यह बताना है। तो कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए आप लोग सभी लोग एक बार, किस भाषा का शब्द है उर्दू, किस भाषा का शब्द है? तो यह है अरबी, अरे सॉरी तुर्की भाषा का शब्द है। किस भाषा का है? तुर्की भाषा का शब्द है उर्दू। आगे चलते हैं। एक बार वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर कर दें सभी के पास। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली को अन्य किस नाम से जाना जाता है? खड़ी बोली को अन्य किस नाम से जाना जाता है? कौरवी, मेवाती, बांगरू, कन्नौजी। तो बताइए खड़ी बोली को अन्य किस नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। किस नाम से जाना जाता है? कौरवी नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं। इनमें से मात्रिक छंद है, आपको बताना है इनमें से कौन सा छंद जो है मात्रिक है। चारों ऑप्शन देख लीजिए और आंसर कर दीजिए साथियों, इनमें से कौन सा मात्रिक छंद है। सभी भाई और सभी बहन से रिक्वेस्ट है कि जो लोग नए जुड़ रहे हैं वीडियो को Subscribe करते चलें, चैनल को Subscribe करते चलें और वीडियो को लाइक करते चलें और शेयर करते चलें एक बार। इसका बताइए इनमें से मात्रिक छंद कौन सा है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या है? बरवे कैसे होते हैं? मात्रिक छंद होते हैं। आगे चलते हैं। तुम महान बन सकते हो वाक्य में प्रयुक्त काल है। तुम महान बन सकते हो, बन सकते हो, बने नहीं हो, यानी बन सकते हो कब? भविष्य में बन सकते हो। तो बताइए इसमें से कौन सा काल हो जाएगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संभाव्य भविष्य काल है ये, है ना। आगे चलते हैं। एक नार पिय को भानी, तनवा को सगरा ज्यों पानी। यह पंक्ति किस भाषा की है? एक नार पिया को भानी, तनवा को सगरा ज्यों पानी। ये पढ़ने से ही लग रहा है कि बताइए ऑप्शन आप लोग बताइए, ए बी इसमें से क्या हो जाएगा, ब्रजभाषा या फिर अवधि। एक नार पिया को भानी, तनवा को सगरा ज्यों पानी। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रजभाषा की पंक्ति है ये। किस भाषा की है? ब्रजभाषा के। आगे देखते हैं, संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार कितनी भाषाओं को राजभाषा के रूप में संवैधानिकता मान्यता प्राप्त है? आपको बताना है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, बाईस, पच्चीस, अट्ठाईस। तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है, कितनी भाषाएं संविधान में? बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है वर्तमान में इस समय, जबकि जब संविधान बना था उस समय कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त थी? चौदह भाषाओं को मान्यता प्राप्त थी। अब चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, हिंदी गद्य के प्रतिष्ठापक आपको बताना है कौन? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। क्या लिखा है? गद्य लिखा है ये, गद्य के, हिंदी गद्य के प्रतिष्ठापक आपको बताना है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, मैथिली शरण गुप्त या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर तीस का आंसर कर दिए सभी लोग। आज का अंतिम क्वेश्चन है, इसका आंसर करिए सभी लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। क्या हो जाएगा? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो साथियों याद रखना, जो लोग CTET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको देखने चाहिए कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं। CTET के ईवीएस का जो पार्ट है वो आपको हम करवाने वाले हैं, आज से शुरू हो रहा है, आज रात दस बजे से। आज पहली क्लास आएगी रात को दस बजे, तो ज़रूर देखना उस क्लास को। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, बाय बाय।